आज मैं लेकर आई हूँ आप सबके लिए sardiyon की स्पेशल dal जो कि sardiyon me बनती है, बहुत ही टेस्टी। इसका Tadka सबसे मज़ेदार होता है। तो चलिए फटाफट से देखते हैं बनाते कैसे। तो यहाँ पे ले लिया मैंने एक गड्डी palak, मैंने इस तरह से बिल्कुल बारीक फाइन इसे चॉप कर लिया palak को। Palak वेट में होगी तकरीबन 200 ग्राम। तो इसे अच्छे से वॉश करके मैंने इसे बहुत ही बारीक, बहुत ही बारीक मैंने इसकी कटिंग की है। तो इसे ऐड कर देंगे कुकर में। तो अब मैंने ले लिया है uead ki dal, uead की छिलके वाली dal है, तकरीबन आधा कप। इसे भी हमें वॉश करके इसमें ऐड कर देंगे। तो अब इसमें ऐड करेंगे हरी मिर्च, दो हरी मिर्च मैंने ऐड की। अगर आप ज़्यादा खाते हो तो और भी ऐड कर सकते हैं। हाफ इंच अदरक का टुकड़ा है, इस तरह से मैंने बिल्कुल बारीक इसे ग्रेट कर लिया। और नमक ऐड करके इसमें तकरीबन एक से डेढ़ कप पानी इसमें ऐड करेंगे। और dal गल जाने तक हमें पकाएंगे, तकरीबन चार से पाँच सीटी लगाएंगे, अच्छी तरीके से ये गल जाएगी। तो ये देखिए मैंने सीटी लगाई है अच्छे से, इसमें देखिए गल गई है। तो dal बहुत अच्छे से गल चुकी है। अब इसे मथनी से हमें इसे बहुत अच्छे से इसे मैश करना है ताकि पत्ती और dal बहुत अच्छे से इसमें मैश हो जाए, बहुत ही बिल्कुल थिक हो जाए। देखिए पानी है नहीं, बाद में हम इसमें गर्म करके पानी ऐड करेंगे। फ़िलहाल इसे अच्छे तरीके से हमें बहुत अच्छे से इसे इस तरह से मिक्स करना है, इसे घोटना है। तो ये देखिए कम से कम पाँच से दस मिनट का आपको इस तरह से लगातार चलाना है। तो ये देखिए इस तरह से आपने कर लेना। इसकी कंसिस्टेंसी मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए इस तरह से, इस तरह से बिल्कुल इकट्ठा होके dal गिरती है कि इसमें बिल्कुल पता नहीं चलता है कि पत्ती और dal इसमें मिक्स हुई है, बिल्कुल एक दोनों एक हम जान हो जाने चाहिए। तो ये देखिए इस तरह से। तो ये देखिए कितने अच्छे से मैंने इसे घोट लिया है dal को और palak की पत्तियों को। इसमें पानी गर्म करके हम इसे पतला करेंगे। तो ये देखिए गर्म कर लिया मैंने पानी और इसमें ऐड कर दिया। बहुत ज़्यादा पतली ये dal नहीं होती, थोड़ी सी ये थिक ही होती है। तो ये देखिए इस तरह से पानी मिक्स करके फिर से इसे चला देंगे ताकि अच्छे से पानी और dal मिक्स हो जाए। और एक उबाल आने तक हमें इसे पका लेना है। और इस पॉइंट पे आप इसमें नमक चेक कर सकते हैं, अगर नमक आपको कम लगता है तो ऐड करके आप रख दीजिए। एक उबाल आने तक इसको पका लेना है। तो ये देखिए मैंने एक उबाल आने तक इसे पका लिया और कितनी अच्छी ये गाढ़ी हमारी dal हो चुकी है। अब तैयारी करते हैं इसमें Tadka की।
ये दाल यूपी में बहुत ही फ़ेमस है sardiyon में। हफ़्ते में एक दो बार तो ज़रूर बनती है, हर घर में बनती है, बहुत ही पसंद की जाती है। तो इसको आप palak के साथ और बथुए के साथ भी बना सकते हैं। तो ये देखिए अब तैयारी हो गई तड़के की। सरसों के तेल से ये dal बघारी जाती है, इसमें Tadka लगाया जाता है तो सरसों का तेल अच्छे से गर्म हो जाए। सरसों के तेल से ये dal में तड़के लगाए जाते हैं जिससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। तो सरसों का तेल अच्छे से गर्म हो जाए, अब इसमें ऐड कर देंगे सूखी हुई लाल मिर्च और इसमें थोड़ा सा ऐड करेंगे हींग। हींग से बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है। सबसे ख़ास बात इस dal की इसके Tadka होता है, इसका Tadka लगाने से जो खुशबू आती है हींग की और सूखी मिर्च की, तो वो लाजवाब होती है, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो इस तरह से Tadka लगा के आपने ढक देना ताकि इसका फ्लेवर उड़े नहीं, dal में ही सारा रहे। तो देखिए फटाफट से हमारा Sarpahita बन के तैयार हो चुका है, जो कि आप palak की dal भी इसे बुला सकते हैं। आप तो खाने के साथ साथ ये तड़के वाले सूखी मिर्च भी खाइए, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो जैसे ही Tadka लगाइए फ़ौरन ही आप इन्हें निकाल लीजिए, वरना ये सॉफ्ट हो जाते हैं तो खाने में अच्छे नहीं लगते। और खाने में ये मिर्च बहुत ही सौंधी सौंधी है, बहुत ही मज़े के लिए।